नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube channel Vedanshi technical classes में। तो दोस्तों फाइनली राजस्थान टेक्निकल हेल्पर की जो वैकेंसी आने वाली है उसको लेकर एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी जो है हमें देखने को मिल रही है। और जो राजस्थान टेक्निकल हेल्पर की जो भर्ती है उसका जो एग्ज़ाम करवाने वाली कंपनी है उसका फाइनली जो है चयन हो चुका है राजस्थान सरकार की तरफ से। तो अब हम यह कह सकते हैं कि जो राजस्थान टेक्निकल हेल्पर की भर्ती है उसका नोटिफिकेशन बहुत जल्द ही जारी होने वाला है। यहाँ पे स्क्रीन पे आप लोग देख पा रहे हो, राजस्थान की सरकारी बिजली कंपनियों में टेक्निकल हेल्पर के 1512 पदों पर भर्ती का काम चेन्नई की सत्वत एजेंसी को दिया गया है। तो यहाँ जो 1512 पदों पे वैकेंसी आने वाली है राजस्थान टेक्निकल हेल्पर की, उस भर्ती का जो काम है मतलब सीबीटी एग्ज़ाम, ऑनलाइन एग्ज़ाम जो करवाएगी एजेंसी, वो एजेंसी है चेन्नई की सत्वत सत्वत एजेंसी है। ये एजेंसी जो है आपका जो टेक्निकल हेल्पर की वैकेंसी है उसका सीबीटी एग्ज़ाम करवाएगी, ऑनलाइन एग्ज़ाम जो है इस कंपनी के द्वारा किया जाएगा। टेक्निकल हेल्पर भर्ती की पिछली दो परीक्षा में विवादित रह चुकी है यह कंपनी। पहले जो है टेक्निकल हेल्पर की कोई वैकेंसी, पिछली बार तो हालांकि आईबीपीएस ने लिया था एग्ज़ाम, लेकिन उससे पहले जब एग्ज़ाम हुआ था तो टेक्निकल हेल्पर की वैकेंसी में काफ़ी सारी गड़बड़ियां जो है इस कंपनी के द्वारा देखने को मिली थी। तो इस बार भी जो है इसी कंपनी को जो है टेंडर दिया गया है राजस्थान सरकार की तरफ से। तो यही कंपनी जो है आप लोगों का जो टेक्निकल हेल्पर का एग्ज़ाम होने वाला है उस एग्ज़ाम को कंडक्ट करवाएगी। उस एग्ज़ाम को जो है एक तरीके से एग्ज़ाम जो है आपका इस कंपनी के द्वारा लिया जाएगा। तो यहाँ पे ओपन टेंडर, टेंडर मतलब जैसे आप सभी को पता है ठेका दिया जाता है, तो ठीक उसी प्रकार से जो है ओपन टेंडर में कम रेट डालकर हासिल किया है काम। तो कम रेट जो है ऐसा सुनने में आ रहा है कि कम रेट जो है इस कंपनी ने रखी और उसी के दम पे जो है इसको यह टेंडर मिल गया। टेंडर मिलने का मतलब है कि इस कंपनी ने जो है जैसे रेट रखी होगी, चार्ज रखा होगा कि हाँ इतने चार्ज में जो है हम इन स्टूडेंट्स का एग्ज़ाम करवा देंगे, तो इन्होंने क्या किया होगा, बहुत ही कम रेट रखी होगी और गवर्नमेंट ने जो है थोड़ा सा फ़ायदा हो उस वजह से जो है इस कंपनी को जो है यह टेंडर दे दिया है। तो अब जो है हम यह फाइनली कह सकते हैं कि आपकी जो राजस्थान टेक्निकल हेल्पर की वैकेंसी है वो जल्द ही आने वाली है। तो सभी स्टूडेंट से मैं यही कहूँगा कि आप लोग जो तैयारी कर रहे हो उस तैयारी को और जी जान से जो है उस पर जी जान लगा दीजिए, पूरा जितना मेहनत हो सके उतना दमखम जो है आप लगाकर आपकी जो तैयारी है उसको और ज़्यादा स्पीड से करने करने की कोशिश कीजिए। तो ठीक है दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। और कोई अपडेट होगी तो मैं तुरंत आप सभी तक जो है इसी यूट्यूब चैनल के माध्यम से पहुंचाने की कोशिश करूंगा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।